नमस्कार प्यारे साथियों, मैं गार्गी सारस्वत आपका स्वागत करती हूं target with ankit की ट्रेंडिंग न्यूज सीरीज में, जहां आप और हम बात करते हैं देश और दुनिया के उन चर्चित मुद्दों पर जो आपके लिए जानना बेहद जरूरी है। तो साल 2023 के नोबेल पुरस्कारों की घोषणा होने लगी है, जिनमें सबसे पहले फिजियोलॉजी या मेडिकल के क्षेत्र में दो वैज्ञानिकों के नामों की घोषणा की गई है, जिनमें से एक है कैटलिन कैरिको, जो कि जानी मानी हंगेरियन अमेरिकन बायोकेमिस्ट हैं, और दूसरे हैं ड्रू वीजमैन, जो कि एक काफी फेमस, काफी चर्चित अमेरिकन चिकित्सक वैज्ञानिक हैं। अब आप जानना चाहेंगे कि इन दोनों वैज्ञानिकों को, दोनों महान हस्तियों की किस खोज की वजह से इन्हें नोबेल पुरस्कार के लिए नामित किया गया है। तो आपको बता दूं, इन दोनों की खोज न्यूक्लियो ऑक्साइड बेस संशोधन से संबंधित थी, जिसने कि COVID-19 के खिलाफ एमआरएनए टीके का विकास करने में मदद की। अब आप जानना चाहेंगे सरल भाषा में कि एमआरएनए टीका क्या था। तो एमआरएनए एक, जिसे आप मैसेंजर आरएनए या मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड भी कह सकते हैं, ये आपके शरीर का एक जेनेटिक कोडिंग होती है, एक अनुवांशिक सामग्री होती है, जिसके माध्यम से आपके शरीर की सेल्स काफी मात्रा में प्रोटीन बनाती हैं, यानी एंटीबॉडीज बनाती हैं, जब आपके शरीर पर किसी वायरस का हमला होता है। आसान भाषा में कहूं तो जब भी कभी आपके शरीर पर किसी भी वायरस का हमला होता है तो एमआरएनए तकनीक आपके शरीर की सेल्स को, कोशिकाओं को एंटीबॉडीज यानी प्रोटीन बनाने के लिए प्रेरित करती हैं। इस एमआरएनए तकनीक की वजह से आपके शरीर के अंदर स्पाइक प्रोटीन बनाने का काम ऑलरेडी शुरू हो जाता है, क्योंकि जब टीके के अंदर एमआरएनए दिया जाता है तो ऐसी सिचुएशन में आपके शरीर के अंदर कोरोना वायरस से लड़ने के लिए ऑलरेडी स्पाइक प्रोटीन बनना शुरू हो जाता है, उसकी काफी सारी मल्टीपल कॉपीज बननी शुरू हो जाती है। तो जैसे ही कोई भी व्यक्ति COVID-19 के वायरस के संपर्क में आता है तो ऐसे में ऑलरेडी पहले से बनी हुई प्रोटीन यानी एंटीबॉडी के बारे में जो ऑलरेडी शरीर में बन चुकी है, शरीर जानता है, रोग को, वायरस को पहचानता है और उस एंटीबॉडी का प्रयोग करता है। तो ये काफी फेमस खोज रही थी जिसने COVID-19 के समय पर एमआरएनए तकनीक के माध्यम से वैक्सीन को बहुत जल्दी बनवाया था और काफी कारगर बनाया था, जिसके माध्यम से काफी जल्दी हम इस पेंडेमिक से कंट्रोल कर पाए थे। आपको बता दूं कि नोबेल पुरस्कारों की शुरुआत 1901 से हुई थी। ये अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिए जाते हैं और एक मिलियन अमेरिकन डॉलर की राशि दी जाती है जिस व्यक्ति को ये पुरस्कार मिलता है। अगर मैं बात करूं साल 2022 की, तो दो, दो हज़ार बाईस में मेडिकल क्षेत्र में स्वाते पेम्बो को यह पुरस्कार मिला था। अभी आगे बाकी है अर्थशास्त्र और साथ ही साथ शांति से क्षेत्र से जुड़े हुए अन्य नोबेल पुरस्कारों के नामों की घोषणा की। तो इंतजार करते रहिएगा, आगे की सूचना भी मैं आपके लिए लेकर आऊंगी और इसी तरीके से आसान और सरल भाषा में आपको समझाती रहूंगी। तो इन दोनों महान वैज्ञानिकों के काम ने जिसने हमें इस आपदा से बचाया था, वास्तव में ये दोनों नोबेल पुरस्कार के हकदार हैं ही हैं। तो धन्यवाद, मैं गार्गी सारस्वत आज आपसे विदा लेती हूं। कल फिर मिलेंगे एक नए ट्रेंडिंग टॉपिक के साथ। धन्यवाद।